दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम शिवम चतुर्वेदी और आप सब लोग Hind Voice चैनल देख रहे हैं। दोस्तों आज बात करेंगे congress पार्टी की, जिस पार्टी को सालों साल से एक ही परिवार लगातार चलाता हुआ आ रहा है। जो पार्टी दोस्तों एक परिवार के इर्द गिर्द सिमट के रह जाए, उस पार्टी का भविष्य क्या हो सकता है, उस बात की आप कल्पना कर सकते हैं। दोस्तों congress पार्टी की इस समय पे स्थिति कुछ ऐसी ही है जो राजस्थान में दिखाई पड़ रहा है इस समय और जो मध्य प्रदेश के अंदर हुआ, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं काल्पनिक नहीं हैं, संजोग बस नहीं है कि ये संजोग था। sachin pilot का पार्टी से अलग होना, बगावत करना, ज्योतिरादित्य सिंधिया का पार्टी से अलग होना, बगावत करना, ये कहीं ना कहीं संजोग बस नहीं था। ये कहीं ना कहीं congress पार्टी का चरित्र हम सब लोग के सामने रखती है। आपको इस बात से बिल्कुल भी गुरेज नहीं होगा, बिल्कुल परहेज नहीं होगा कि sachin pilot और ज्योतिरादित्य सिंधिया आने वाले समय में congress का एक प्रमुख चेहरा बन सकते थे और congress के प्रेसिडेंट बनने की पूरी काबिलियत रखते हैं और rahul gandhi को कहीं ना कहीं वो दरकिनार करके प्रधानमंत्री पद की दावेदारी ठोक सकते थे, चाहे हम sachin pilot की बात कर लें, चाहे ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात करें। लेकिन किस तरह से उनको हाशिए पर रख के पार्टी से अलग कर दिया गया, इसकी कहानी आप सब लोग के सामने रखी गई है, आप सब लोग उसको देख रहे हैं। तो इसी पे पूरी आज बात की जाएगी कि congress की जो ये कहानी है ये कितनी पुरानी है और कब से ये सारी चीज़ें चल रही हैं। और आप सब लोग देख पा रहे होंगे कि congress पार्टी की हाशिए पे जाने की स्थिति क्या है और इसका कारण क्या है। कहीं ना कहीं इसके पीछे परिवारवाद सबसे बड़ा कारण मुझे नज़र आता है। दोस्तों आपको बता दें कि 1996 में एक प्रेसिडेंट हुआ करते थे जिनका नाम था सीताराम केसरी। सीताराम केसरी प्रेसिडेंट बनाए गए थे congress में बाय डिफ़ॉल्ट, अनकंडीशनली उनको प्रेसिडेंट बना दिया गया था, जिसका पछतावा congress पार्टी को बाद में हुआ। congress पार्टी को क्या, gandhi parivar को कहा जाए सीधा सीधा। तब sonia gandhi उतनी पावर में नहीं थी कि उनको प्रेसिडेंट बनाया जाए, लेकिन 1998 आते ही sonia gandhi को बिना किसी इलेक्शन को इलेक्शन के प्रेसिडेंट बना दिया गया। वैसे कोई भी लोकतांत्रिक इलेक्शन congress पार्टी के अंदर नहीं होता, आप सब लोग को पता है, लेकिन उस समय इलेक्शन भी नहीं हुआ था, केवल एक कमेटी बुलाई गई और ये घोषणा कर दी गई कि आज से हमारी प्रेसिडेंट माननीय सोनिया, श्रीमती sonia gandhi हैं। तो ये सारी चीज़ें हुई। उसके बाद लगातार दो दशकों तक sonia gandhi प्रेसिडेंट रही और फिर उसके बाद वो प्रेसिडेंट की कुर्सी अपने बेटे rahul gandhi को सौंप देती हैं। उनकी क्या स्थिति होती है आप सब लोग को पता ही है। फिर से sonia gandhi अंतरिम प्रेसिडेंट बन जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं परिवारवाद जो है पार्टी में जब सिमट जाता है, पार्टी के अंदर परिवारवाद शुरू हो जाता है तो चीज़ें गड़बड़ हो जाती हैं और चीज़ें खिलाफ होना शुरू हो जाती हैं।
इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि ज्योतिरादित्य सिंधिया आने वाले समय में प्रधानमंत्री पद की दावेदारी ठोक सकते थे। उनको साइड करने की जो कहानी शुरू हुई मध्य प्रदेश के अंदर, उसकी मैं बात कर लेता हूं। दोस्तों, चुनाव हुए मध्य प्रदेश के अंदर, ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पूरी ताकत लगाई पार्टी को जिताने में। नतीजे अच्छे आए, पार्टी सत्ता में आई, पार्टी जीती और congress की सरकार बनी। लेकिन इसके पीछे की जो कहानी थी, congress पार्टी के जो आला कमान अधिकारी हैं उनको ये लगने लगा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया आगे चल के हमारे परिवारवाद के रास्ते में रोड़ा बन सकते हैं। उनको साइड वाइज करना शुरू कर दिया गया। मुख्यमंत्री का पद नहीं दिया गया, उप, उप मुख्यमंत्री का भी पद उनको नहीं दिया गया और आने वाले समय में उनके जो नेता थे उनको भी मंत्रिमंडल में, मंत्रिमंडल में कहीं भी उनको नहीं रखा गया। फिर उसके बाद ये राज्यसभा चुनाव के समय आया, राज्यसभा चुनाव का, उसमें भी ज्योतिरादित्य सिंधिया को साइड कर दिया गया, टिकट ना देने की बात की गई। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बगावत किया, बगावत करके वो पार्टी से अलग होकर bjp में शामिल हो गए और उनका बगावत करना पार्टी से बनता भी है, क्योंकि वो पार्टी जो कि काबिल लोगों की कद्र ना कर सके, उस पार्टी में रह के अपना आत्म आत्मसम्मान खोना, इससे बेहतर है उस पार्टी से अलग हो जाओ अपना, या फिर कोई दूसरी पार्टी बनाओ या फिर कहीं और किसी दल में शामिल हो जाओ। मैं उनका bjp में जाना सही या गलत नहीं ठहराता हूँ, लेकिन हाँ, congress छोड़ना बिल्कुल सही था, इसमें कोई दो राय नहीं है। यही स्थिति राजस्थान के अंदर उत्पन्न हुई, जो आ, sachin pilot ने पूरी ताकत लगा दी राजस्थान चुनाव में और पार्टी जीतकर सत्ता में आई, बहुमत से जीती। और फिर वही बात शुरू हो गई कि मुख्यमंत्री बनाना चाहिए था sachin pilot को। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, अगर उस समय पे एक सर्वे कराया जाता पूरे इंडिया के अंदर कि राजस्थान और एमपी का मुख्यमंत्री कौन होना चाहिए था, तो 90% से ज़्यादा लोग ज्योतिरादित्य सिंधिया और sachin pilot के नाम पे मुहर लगाते। लेकिन हुआ इसके विपरीत, वहाँ पे कमलनाथ को मुख्यमंत्री बनाया गया, यहाँ पे ashok gehlot को मुख्यमंत्री बना दिया गया। sachin pilot को उप मुख्यमंत्री बनाया गया, लेकिन उनको हाशिए पे रख के कोई भी प्रमुख मंत्रालय उनको नहीं दिए गए, जिससे वो आने वाले समय में कुछ बेहतर अपने लिए या पार्टी के लिए कर पाएँ। नतीजा दोस्तों फिर वही हुआ कि बगावत का समय आया और sachin pilot ने बगावत की। बगावत की कई सारी वजहें बताई जा रही हैं कि जैसा कि sachin pilot को नोटिस भिजवा दिया गया राजद्रोह के जुर्म में, ये सारी चीज़ें, और ख़ुद ashok gehlot खुद को भी नोटिस भिजवा लिए, ये भी सोचने वाली बात है। तो ये सारी चीज़ें, लेकिन इसकी जो पटकल्पना है कहीं ना कहीं पहले से रची जा रही थी, ये बात क्लियर है। sachin pilot के अंदर मन में ये कहीं ना कहीं एक शंका थी, एक इच्छा थी, एक जिज्ञासा थी कि हमें मुख्यमंत्री बनना चाहिए और वो नहीं बने, तो बगावत का कारण वो था, इसमें तो राय नहीं है। और ये होना भी चाहिए, जहाँ पे काबिलियत की कद्र ना की जाए वहाँ से अलग हो जाना बेहतर है।
तो sachin pilot ने कुछ ऐसा किया, अब वो bjp में जाते हैं कि अपनी अलग पार्टी बनाते हैं, वो बात दूसरी है। अगर आप इसमें दोषी bjp को मान रहे हैं तो आप थोड़ा सा मूर्खता कर रहे हैं यहाँ पे। congress अगर अपने नेताओं को संभाल नहीं सकती, अपने नेताओं को संगठित नहीं कर सकती, उनको हाशिए पर डालकर अलग कर देना चाहती है, तो उसमें congress की गलती है। अगर bjp को ऐसा मौका कोई मिलेगा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया उसकी पार्टी में आ जाएं या फिर मध्य प्रदेश के अंदर congress की सरकार गिर जाए, bjp की सरकार बन जाए, तो बिल्कुल कोशिश करेगी, क्योंकि राजनीतिक पार्टियां हैं, उनकी सबकी जिज्ञासा होती है। तो congress की यहाँ जिम्मेदारी बनती थी कि वो अपने आप को संगठित करके रखे, लेकिन उसमें वो नाकाम रही दोस्तों। तो अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा congress पार्टी की जो स्थिति इस समय है, ये आने वाले समय में क्या बदल सकती है कि नहीं। 2014 में जब bjp जीत के आई और फिर 2019 में जब इलेक्शन हुए, तो congress को ये लगता था कि bjp ने इतना ब्लंडर किया है अपने पाँच सालों में कि congress तो ऐसे ही जीत जाएगी, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। लेकिन फिर क्या हुआ, इसके जिस विपरीत सारी सारी चीज़ें हुई और congress की जो पहले सीटें थी उससे भी कम हो उससे भी कम हो गई। और अभी भी congress बिल्कुल आराम से बैठी हुई है, उसको ये लग रहा है तो पाँच साल में सत्ता नहीं मिली तो दस साल में तो हमें सत्ता मिल ही जाएगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ऐसा भी दोस्तों होने वाला नहीं है। आने वाले समय में अगर congress की यही हालत रही, congress अपने नेताओं को दरकिनार करती रही, तो आने वाले समय में यही होगा कि congress का वजूद ही बहुत बड़े खतरे में आ जाएगा। और अभी भी आप स्थिति कुछ उसके अनुकूल दिखाई पड़ रही है कि क्षेत्रीय पार्टी उभर रही हैं, congress का वजूद लगातार ख़त्म हो रहा है, ये सारी चीज़ें हो रही हैं, इसमें कोई कहने दो राय वाली बात नहीं है। तो संभवतः है कि 2024 का जब लोकसभा चुनाव हो तो उसमें bjp सत्ता में ना रहे, लेकिन congress सत्ता में आ जाए, इस पर बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। अगर congress की स्थिति ऐसी ही रही तो क्षेत्रीय दल का बहुत बड़ा गठबंधन बन सकता है, जिसके कारण एक अलायंस तैयार हो और वो लोग कोई मुख्यमंत्री बने, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, एक संभावना जताई जा सकती है। लेकिन congress की जो स्थिति अभी है, आने वाले समय में congress की लुटिया डूब सकती है, इसमें कहने में कोई दो राय नहीं है। तो congress को अपने अंदर झांकना चाहिए और जो चाटुकारिता congress के अंदर, पार्टी के अंदर हो रही है कि बस केवल gandhi parivar के आप चाटुकारिता करिए, आपको पद मिलेगा, आपको मान सम्मान मिलेगा। अगर आप चाटुकारिता का gandhi parivar की नहीं कर रहे हैं तो आपको हाशिए पर रख के पार्टी से अलग कर दिया जाएगा। तो ये जो स्थिति है इसको छोड़ना पड़ेगा, इसको अलग करना पड़ेगा। congress को विचार करना चाहिए कि अब आने वाले समय में हमें क्या करना चाहिए।
rahul gandhi को तैयार किया जा रहा है प्रेसिडेंट के तौर पे, उन पार्टी संभालने के तौर पे, वो तैयार कब होंगे या फिर तैयार होंगे भी कि नहीं, इस पे भी प्रश्न चिन्ह है और ये सारी बातें हैं। तो दोस्तों आपकी राय क्या है इसको कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी तरह किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।